एक तरफ यूएन में भारत और China ने रूस पे बड़ा खेल कर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के लिए मुसीबत और बढ़ गई है। पाकिस्तान के साथ कुछ ऐसा हुआ है कि सर मुड़ाते ही ओले पड़ गए हैं। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पाकिस्तान की स्थिति खराब हो रही है, लेकिन फिर भी आपको बता दें China ने कुछ पैसे देने का वादा किया है। एक उम्मीद जगी है, हालांकि ये ऊंट के मुंह में जीरा के समान है। स्थिति ऐसी है कि महाकंगाल पाकिस्तान में सेना अपने जनरल से कह रही है कि हम सैनिकों को दो वक्त का खाना तक नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए आप हमारे लिए कुछ व्यवस्था कीजिए। अब जरा सोचिए, जिस देश की सेना ये कहने लगे वहां पर कैसी स्थिति होगी। पाकिस्तान की सेना जिस पर भारत, अफगानिस्तान और ईरान से लगी सीमा की सुरक्षा की जिम्मेदारी है, वो खाद्यान्न संकट से गुजर रही है। खाने पीने के सामान की कमी के कारण मेस में होने वाले सप्लाई पर भी असर पड़ा है। आर्थिक संकट के दौरान ये पहला मौका है जब सेना इस तरीके से घिरे होने की बात कह रही है कि हमें भी खाने को नहीं मिल रहा है। पाकिस्तानी सेना के कुछ फील्ड कमांडर्स की तरफ से क्वार्टर मास्टर को ऑफिशियल चिट्ठी लिखी गई है। इस चिट्ठी में ही सैनिकों की फूड सप्लाई में होने वाली कमी का जिक्र किया गया है। इस चिट्ठी में लिखा गया है कि मिलिट्री ऑफिसर्स, सीएलएस और डीजीएमओ ने सेना प्रमुख जनरल असीम मुनीर से मिलकर यह मसला उठाया है कि सेना अब दो वक्त सैनिकों को खाना खिलाने में भी समर्थ नहीं है। अब आपको समझ में आया होगा जनरल बाजवा ने इतनी आसानी से कुर्सी क्यों दे दी और क्यों ये चले गए विदेश में छुट्टियां मनाने के लिए, क्योंकि आगे एक बहुत बड़ा संकट खड़ा था। और ऐसे हालात में पाकिस्तान के ऊपर जैसे बम नहीं फूटता है वैसा ही कुछ हो गया है। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड बैंक की तरफ अब पाकिस्तान देखेगा तो उसे डर लगेगा। हुआ क्या है, पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था जो कंगाली से जूझ रही है, दुनिया ये कहने लगी है अब कि शायद पाकिस्तान के विदेशी मुद्रा भंडार में जीरो रुपया है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान जानबूझकर दिखा रहा है कि नहीं, अभी भी हमारे पास तीन दशमलव सात मिलियन डॉलर है। पाकिस्तान कभी आईएमएफ के पास जाता है, कभी वर्ल्ड बैंक के पास जाता है कि किसी तरीके से हमें पैसे मिल जाए। पाकिस्तान पहले वर्ल्ड बैंक के पास गया था क्योंकि वर्ल्ड बैंक के जो शर्त होते हैं ना वो थोड़े आसान से होते हैं। वर्ल्ड बैंक ने बोला आगे बढ़ो भैया, आगे बढ़ो, तो पाकिस्तान फिर आईएमएफ के पास पहुंच गया। आईएमएफ ने कुछ इसी तरह का रिस्पॉन्स दिया, पहले तो पॉजिटिव पॉजिटिव दिया, लेकिन बाद में इतनी कठिन शर्त रख दी कि उसे पूरा करना लग रहा है जैसे कि आईएमएफ जानबूझकर ऐसी शर्तें रख रहा है जिसको पाकिस्तान पूरा ही नहीं कर सके। वैसे आपको बता दें, पाकिस्तान पर वर्ल्ड बैंक का अरबों रुपए का कर्ज है। पाकिस्तान को हाल में जो किस्तें चुकानी पड़ी है ना, उनमें वर्ल्ड बैंक का बड़ा हिस्सा है और भी किस्तें चुकानी है। पर पाकिस्तान की धड़कनें बढ़ाने वाली खबर ये है कि अब वर्ल्ड बैंक के।
कुर्सी पर प्रेसिडेंट के रूप में एक भारतीय मूल का शख्स बैठ रहा है और इस भारतीय मूल के शख्स का नाम है अजय सिंह बंगा और इसके नाम की घोषणा अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने खुद की है। ये पद कितना महत्वपूर्ण है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। और बता दें आपको, इसी वर्ल्ड बैंक में चीफ इकोनॉमिस्ट भी कौन है? ये भी एक भारतीय नागरिक इंदरमीत गिल है और उनके पहले कौन थे? कौशिक बसु थे। यानी आने वाला समय पाकिस्तान के लिए टेंशन वाला होगा। वो वाला फंडा नहीं चलेगा कि खैरात की जूती, उधार का नाड़ा, पर्दे मुल्ला ब्याह उधारा है। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ यूएन में अब एक खेल हो गया और यूएन में ये खेल China और भारत ने कर दिया है। हमने आपको पहले भी बताया था, France की तरफ से, अमेरिका की तरफ से भारत को प्रेशर दिया जा रहा था, सिर्फ एक वोट रूस के खिलाफ दे दो। दरअसल मामला क्या था? मामला ये था कि एक साल पूरा होने को आया रूस यूक्रेन की लड़ाई और इस रूस यूक्रेन की लड़ाई के पूरा होने पर यूएन में एक प्रस्ताव आना था जो रूस के खिलाफ होना है और इस प्रस्ताव में रूस को ये कहना है कि आप जल्द से जल्द खाली कर दीजिए यूक्रेन का इलाका और लौटा दीजिए यूक्रेन का जो इलाका रहा है। वैसे आपको बता दें, यहाँ मामला शांत होता हुआ नहीं दिख रहा है। इसलिए शांत होता हुआ नहीं दिख रहा है कि जैसे ही बाइडेन यूक्रेन का दौरा करके लौटे हैं, वैसे ही एक तो न्यूक्लियर ट्रीटी से रूस बाहर हो गया और दूसरा बड़ा ऐलान करके पूरे यूरोप में दहशत ला दी है रूस ने। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन युद्ध के एक साल पूरा होने पर दुनिया के सबसे शक्तिशाली परमाणु मिसाइल को तैनात करने का ऐलान कर दिया है। पुतिन ने ये कहा है कि इस साल के अंत तक हम सरमत मिसाइल को रूसी सेना में तैनात कर देंगे। उनके इस ऐलान से पश्चिमी देशों में परमाणु युद्ध की दहशत और ज्यादा बढ़ गई है। R S twenty eight Sarmat liquid fuel से चलने वाली रूस की सबसे ताकतवर मिसाइलों में से एक है। पश्चिमी विश्लेषक तो इसे शैतान टू का नाम देते हैं। पुतिन ने 2018 में पहली बार इस मिसाइल को दुनिया के सामने पेश किया था। पुतिन ने क्रेमलिन से जारी वीडियो संदेश में कहा, हम पहले की तरह न्यूक्लियर ट्रायड को मजबूत करने पर खास ध्यान दे रहे हैं। इस साल सरमत मिसाइल सिस्टम के पहले लॉन्चर को सेना में शामिल कर लिया जाएगा। लगातार रूसी नौसेना अपनी ताकत को बढ़ा रही है। वैसे आपको बता दें, अमेरिकी मीडिया ने यह कहा था कि रूस ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के यूक्रेन दौरे के समय सरमत मिसाइल का परीक्षण किया था। हालांकि वो विफल रहा था, ये कहना था पश्चिमी मीडिया का। 35 मीटर लंबी मिसाइल है ये। ये मिसाइल दुश्मनों को दो बार सोचने पर मजबूर कर देगी।
सरमत मिसाइल की रेंज है अठारह हजार किलोमीटर। सरमत मिसाइल में 10 परमाणु वॉरहेड तैनात किए जा सकते हैं, जो दुश्मन के अलग-अलग ठिकानों को निशान में लेने में सक्षम है। यानी एक साथ हमला होगा तो 10 परमाणु वॉरहेड निकलेंगे, इसीलिए इसे शैतान टू कहता है अमेरिका। और दूसरी बड़ी बात, हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल से इसे दागा जा सकता है, मतलब मिसाइल डिफेंस सिस्टम को भी ये धोखा दे देगा। कुल मिलाकर इस वक्त ये स्थिति है रूस यूक्रेन की। ऐसे में मामला को शांत करने के बजाय दुनिया भर के देश आपस में मिलकर, खास तौर पर अमेरिकी और पश्चिमी देश, यूरोपीय देश, यूएनजीए में एक लेकर आए थे रूस के खिलाफ वोटिंग। इस यूएन में वोट में जैसा कि हमने बताया कि प्रस्ताव दिया गया कि रूस को दोषी ठहराओ और रूस को बोलो कि रूस जल्द से जल्द खाली कर दे यूक्रेन का इलाका। हालांकि वोटिंग हुई, इस वोटिंग में 141 वोट इस प्रस्ताव के फेवर में पड़ गए, 32 वोट ऐसे देश के थे जिन्होंने वोटिंग ही नहीं किया। और आपको बता दें, यहाँ China और भारत दोनों ने पश्चिमी देशों के लाख कोशिश के बाद भी वोटिंग नहीं किया और रूस के साथ कोई भी किसी भी तरह की दुश्मनी मोल नहीं ली। जंग के एक साल बाद भी रूस के साथ खड़ा दिखा भारत यूएन में यूक्रेन पर हुई वोटिंग से किनारा कर लिया। वैसे ये प्रस्ताव तो पारित हो गया, लेकिन भारत ने फिर से यही बात कहा कि ये सारी चीजें न करके बातचीत ही एक हल है जो करना चाहिए, बातचीत से इस समस्या का समाधान करना चाहिए। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।